तो गुड मॉर्निंग दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो के साथ I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और अभी सुबा के बज़ रहे हैं छे पचास और आज डेट है 17 अगस्त और जैसा कि आप सब को पता ही होगा तो बाड आया हुआ है कमला नदी का जैल असतर 15 अगस्त को बढ़ा था और कल के डेट में बहुत जादा ही पानी था और अभी देखना बाकी है कि क्या होता है तो मैं भी जाता हूँ अभी मान पर और दिखाऊंगा वो पानी लेकिन उससे पहले मैं आपको मचली दिखाने वाला हूँ एक छोटा सा जाल मेरा लगा हुआ है तीन चार हाथ उका होगा मेरे हाथ से बस इतना ही है लेकिन मचली बहुत फसता है उसमें तो मैं अभी वो आपको दिखाऊंगा कि कितना मचली फसा है दो-तीन दीन से बारिस हुई बस आज राच छोड कर कर चोड को चोड करके दो-तीन दीन बहुत ज्यादा बारिस हुई है तो उस कारण से मचली जादा फ़ज रही है तो हम चलते हैं और देखते हैं मनेरो पुड़ा वीडियो पर तो यहाँ पर देख सकते हो लड़के लोग अपने जाल से मचली को निकाल रहा और ये सभी बारिस के पानी वाला मचली है जो बारिस हुई है उसमें जो मचली आया हुआ है वो सारे मचली है तो बारिस के पानी वाला मचली है बहुत मचली होता है हर जाल में मतलब एक दो किलो तो फसी जाता है खाने की मचली खाने की किसी को प्रॉब्लम नहीं होती अभी गौँ में और फाइनली ये देखो मेरा जाल जो की ज्यादा परा नहीं है वस तीन चार हाथ का होगा और मचली देखो भाई साब कितना मचली फसा हुए सारे मचली है सारे जाल भर चुके मतलब 1.5-2 किलो से कम नहीं होगा तो फाइनली मैं पहुंच चुका हूँ और आप देखो तो पानी का चैल अस्तर बहुत ज्यादा कम हो गया जो कि राहत की बात है आप लोग देख सकते हो पूरा धान दिखने लगा तो अब धान बच जाएंगे सारे क्योंकि पानी बहुत कम हो गया और आप देख रहे हो हरा भरा सारे जगा पानी पहुंच चुका था और अब देखो पानी बहुत ज्यादा कम हो गया यह देखो तो भगवान से दुगा किया था हमने वो काम कर गया और पानी कम हो गया तो अब धान सारे बच जाएंगे और अब इस पानी में इस बार बहुत ज्यादा मचली आया हुआ है तो मचली मारना शुरू भी हो गया देखो आप लोग इधर जाल भी लगाया जा रहा है यह लोग जाल लगा रहे हैं और अभी कुछ देर के बाद ही हर जगा जाल मचली मारने के जितने भी औजार होते हैं लग होने वाला है मिलते हैं चल दे तब तक के लिए बाई